क्या कुछ कहा दिया कुमारी ने, आपने सुना, अब आपको सुनाते हैं Anurag Thakur क्या कुछ कह रहे हैं।
राजस्थान की जमीन पे पांव रखते ही एक ही संदेश मिलता है, ऐसा लगता है चारों तरफ एक ही आवाज गूंज रही है, कांग्रेस जा रही है, भाजपा आ रही है। और एक काले कारनामे जो लाल डायरी में छिपे हैं वो चीख पुकार के कह रहे हैं कि बहुत हुई लूट, अब बस करो गहलूट।
लेकिन उनका नाम तो गहलोत है, आप गहलूट बोलते हैं, ये प्रोनाउंसिएशन की प्रॉब्लम है या आप चला करके कुछ मैसेज देना चाहते हैं?
देखिए, नाम गह, ashok gehlot जी है, लेकिन लूट की खुली छूट ये कांग्रेस की इस सरकार में, गहलूट सरकार में हुई है, जहां लूट की खुली छूट है। खनन माफिया, शराब माफिया, तबादला माफिया, पेपर लीक माफिया से लेकर कितने माफियों की मैं बात सुनाऊं, महिला अपराध से लेकर अन्य माफिया, अपराध से लेकर अत्याचार से लेकर गुंडा राज और भ्रष्टाचार में नंबर वन राजस्थान को बनाने का काम ये गहलूट सरकार ने किया है।
अनुराग जी, कांग्रेस भी इसी तरह के आरोप लगाकर बीजेपी की तत्कालीन सरकार पर सत्ता में आई थी, अब बीजेपी इसी तरह के आरोप लगा रही है, क्या यही होता रहेगा? क्या राजस्थान में तीसरा विकल्प नहीं है इसलिए बीजेपी ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रही है?
नहीं, ऐसा नहीं है। आप लॉकर से लेकर सचिवालय तक देखिए, करोड़ों रुपए बाहर निकले कि नहीं आए, आए कि नहीं आए? किसकी लूट थी ये? गहलूट की। ये लाल डायरी में काले कारनामे किसके हैं? गहलूट के। और किसका बेटा कहता है कि हमारे पापा की सरकार वापस नहीं आएगी? गहलूट की। तो जिन्होंने खुद ही मान लिया कि वापस नहीं आएंगे, जहां इतनी बहनों का श्राप, कांग्रेस साफ। श्राप क्यों? महिला अपराध में नंबर वन, दो लाख दुष्कर्म, दो लाख महिला अपराध की घटनाएं, पैंतीस हजार दुष्कर्म हुए। जहां किसानों का श्राप, क्योंकि कर्जा माफ नहीं हुआ, कांग्रेस साफ। जहां युवाओं का श्राप, कांग्रेस साफ, क्योंकि उन्नीस पेपर लीक हुए। आप किसी भी वर्ग को ले लीजिए, व्यापारी दुखी है, व्यापारियों का श्राप, कांग्रेस साफ।
पेपर पिछली सरकार में भी लीक हुए,
जिनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। पांच साल थे कांग्रेस के पास, उन्नीस पेपर लीक हुए। ये प्रदेश के युवाओं को ठगने का काम कांग्रेस करती है, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको कांग्रेस ने ठगा नहीं।
पीएम मोदी एक कन्हैयालाल का मुद्दा लेकर के आते हैं, लेकिन सीएम को इस पर ऑब्जेक्शन है, उनकी लैंग्वेज पर ऑब्जेक्शन है। कहते हैं कि बोले बटन दबाओ ऐसे कि कांग्रेस को फांसी दी जाए, ऐसी भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कन्हैयालाल जैसे मुद्दे नहीं होने चाहिए। वो तो ये कहते हैं कि कन्हैयालाल को के जो आरोपी थे उनको पुलिस ने पकड़ा, लेकिन उनको छुड़ाने वाले बीजेपी के लोग थे।
देखिए, जिसकी राज में गला काट लिया जाए और मुख्यमंत्री सोया रहे, जहां हिंदुओं की यात्राओं पर बैन लग जाए, पथराव हो, हिंसा हो और वो कोई कार्रवाई ना करे, जिसके घर से थोड़ी दूर पर अपराध की घटनाएं हो, चलती बस में बेटी के साथ बलात्कार कर दिया जाए, दस साल के बच्चे के सामने मां का बलात्कार कर दिया जाए, पाँच साल की बच्ची के साथ सब इंस्पेक्टर बलात्कार कर दे, वो सरकार उसको दफन करने का।